जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, अगस्त का महीना शुरू हो चुका है और अगस्त का महीना कई कारणों में, कई चीज़ों में बेहद खास होने वाला है। इस महीने में चार ग्रहों का ऐसा अनोखा संयोग होगा कि इस महीने के जो मौके हैं, जो आपको मिलने वाले हैं, उन मौक़ों का फ़ायदा आपको ज़रूर उठाना है। तो इन कौन से वो मौके होंगे जिनका आपको फ़ायदा उठाना है और क्या वो चार ग्रहों का संयोग है जो बेहद शुभ होने वाला है, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो अगस्त का महीना शुरू हो चुका और अगस्त के महीने में सूर्यदेव अपनी राशि बदलेंगे, सिंह राशि में गोचर करेंगे। सूर्यदेव का अपनी ही राशि में गोचर करना बड़ा महत्वपूर्ण रहता है। जब ग्रह अपनी राशि में बैठा होगा, ग्रहों का राजा सूर्य अपनी राशि में बैठा होगा तो एक बड़ी मजबूत स्थिति में होंगे। इसके अलावा शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, बुध दो बार राशि बदलेंगे और इन सभी के प्रभाव से साथ में अगस्त का महीना सावन मास से शुरू हुआ है। रक्षाबंधन जैसा पर्व है, जन्माष्टमी जैसा पर्व है और भी कई ऐसे योग बनेंगे जो इस महीने को खास बना रहे हैं। तो अब आपको अपनी उन्नति के, आपके आपके लाभ के जो अवसर आपको प्राप्त होते हैं इस महीने में, उनका आपको लाभ ज़रूर उठाना है। तो इस महीने में आपके लिए बहुत सी चीज़ें ऐसी निर्मित होंगी जो बहुत ही बेहतर साबित होने वाली हैं। कुंभ राशि के जिन लोगों की बड़े लंबे समय से परेशानियां चली आ रही थी, परेशानियों से जूझ रहे थे, वो इस महीने में दूर होंगी। गुरु आपकी राशि में बैठे हैं, वक्रस्थ स्थिति में बैठे हैं और बृहस्पति का आपकी राशि में वक्रस्थ स्थिति में होना, बाकी ग्रहों पर दृष्टि होना आपके लिए बड़े सभी प्रकार से शुभ प्रभाव देने वाला होगा। मान सम्मान में, प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी दिलाने वाला होगा। 6 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में, ये डेट आप नोट करके रखें, 6 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में कोई बड़ा अनुबंध, कोई बड़ी योजना साकार होने का योग है। कोई बड़ा काम आपका इस दौरान होने का योग बड़ा ज़बरदस्त बना हुआ है। ये ऐसे दिन होंगे आपके, छः सात दिन ऐसे दिन होंगे 6 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में कि आपकी कुछ सोची हुई बात पूरी हो सकती है। आप कहीं कुछ, आपने कुछ कार्य शुरू किया, वो आपका बड़ा अच्छे लाभ दिला सकता है। करियर के लिए ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है, बहुत ही बेहतरीन समय साबित हो सकता है। नौकरी पेशा लोगों को अगर किसी प्रोजेक्ट पर आप काम कर रहे थे तो उसके सिलसिले में विदेश जाने का मौका मिल सकता है, विदेश जाने का सपना साकार हो सकता है।
कारोबारियों के लिए जो नौकरी, जो बिज़नेस करते हैं, अपना खुद का व्यापार है, उनको भी कामकाज के सिलसिले में यात्रा पर जाने का योग बना हुआ है। अगर आप सोच रहे थे कि आपको कोई काम शुरू करना है, नया स्टार्टअप शुरू करना है, कब करें, कैसे करें, तो इस महीने में नया स्टार्टअप शुरू करने के लिए बहुत ही बेहतरीन समय आपके लिए होगा। बस आप शुरुआत करें। शुरुआत करने की देर है, जब आप शुरुआत करेंगे अच्छी स्थितियाँ होंगी, अच्छी स्थितियाँ आपके लिए बनेंगी और नया कार्य थोड़ा टाइम लगाता है लेकिन आपके लिए ज़बरदस्त लाभ देने वाला साबित होगा। खान पान से जुड़ा कोई काम अगर आप करते हैं, आपका रेस्टोरेंट है या आप कोई ऐसा खाने का बिजनेस करते हैं या आप खाने की सामान बेचते हैं, यानी खान पान से जुड़ा जो भी काम है आपका, वो आपको ज़बरदस्त लाभ की प्राप्ति देने वाला होगा। इसके अलावा संपत्ति के बंटवारे को लेकर विवाद चल रहा था, बड़ी ही परेशानियों से जूझ रहे थे, तो ये महीना ऐसा होगा जब ऐसे विवाद का निर्णायक मोड़ पर पहुंचना बड़ा अच्छा साबित होगा। वो जो परिस्थितियां हैं वो सामान्य हो जाएंगी, उसका निर्णय भी हो जाएगा। पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, जीवन साथी के साथ भी आप एक बड़ा अच्छा क्वालिटी वक्त बिता पाएंगे। और इस दौरान जो भी ऐसे मौके मिलते हैं और जिन जिन चीज़ों में हमने आपको बताए हैं उनमें तो आपको जैसे भी मौके दिखाई दें उनका फ़ायदा उठाएं, मौके उठाने का प्रयास करें। जो व्यक्ति मौके का लाभ उठा जाता है वो व्यक्ति आगे चला जाता है और जो व्यक्ति खड़े होकर देखता है वो हमेशा खड़ा ही रह जाता है। इसलिए आगे कदम बढ़ाना सीखें, जल्दी से जल्दी आगे कदम बढ़ाएं। मौके तलाश करने वाले बहुत होते हैं, मौके पर चौका मारने वाले बहुत होते हैं, बस आपको खुद को साबित करना है। इस महीने में ऐसे बहुत सी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। ये महीना ऐसा होगा जो कुंभ राशि के जातकों का सपना पूरा कर सकता है। बहुत दिनों से अगर आप किसी कार्य के पीछे थे, कोई कार्य कर रहे थे लेकिन उसमें आपको कामयाबी नहीं मिल रही थी, तो इस महीने में सूर्य जैसे ही राशि बदलेंगे और सूर्य का ये राशि परिवर्तन आपके करियर में एक बड़ा प्लस पॉइंट लेकर आएगा, जिस भी कार्य से आप जुड़े हैं। इसके अलावा मंगल की, शुक्र की पूर्ण दृष्टि आपकी राशि पर होगी और गुरु तो आपकी राशि में गतिशील है ही। ये जो स्थिति होगी बड़ी सुविधाजनक रहने वाली है। आप इस महीने की शुरुआत से ही अपनी बौद्धिकता से, अपनी चातुर्यता से बड़े अद्भुत परिणाम लेकर आएंगे और अपने अंदर एक मानसिक शांति आपके लिए प्रकट होगी। अब मानसिक शांति होती है तो बड़ा अच्छा है, आप सभी कामों में पूरे मन से पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दे पाते हैं। बौद्धिकता में इजाफा होगा, आपके मौलिक विचार कमाल करेंगे। एक होता है ना, व्यक्ति की सिक्स सेंस बड़ी अच्छी होती है कि पहले ही अनुमान लगा लिया जाता है, तो ऐसे ही आपके कुछ ऐसे अनुमान होंगे कि आपके अधिकारियों को हतप्रभ कर देंगे, यानी अचंभित कर देंगे।
इसके अलावा जब पहले शुरुआत का समय हो गया और मध्य माह में आपकी आंतरिक शक्ति बढ़ेगी और एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि लोभ में ना पड़े बस। जहाँ आप लोभ में पड़कर जोखिम लेते हैं, वहाँ आपके लिए जो स्थितियाँ हैं वो थोड़ी नेगेटिव हो जाती हैं। तो लोभ में नहीं पड़ना है, लालच में नहीं पड़ना है, लालच छोड़कर काम पर ध्यान देना है। इन चीज़ों का बस थोड़ा सा ध्यान रखने हैं। और इस सब महीने के जो अंत, अंतिम समय होगा, उस दौरान आपके जो समर्थक हैं वो भी, जो आपके विरोधी थे वो भी आपका समर्थक करते हुए नजर आएंगे। उन पिता का सहयोग मिलेगा, पिता के सहयोग से कई मुश्किल काम बड़ी सहजता से आप पूरे कर पाएंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य का महीने के अंत में थोड़ा सा ध्यान रखें, उनको जीवन जीवन साथी को स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं और कोई अनुभवी व्यक्ति आपको सलाह दे सकता है और इस अनुभवी व्यक्ति की जो सलाह होगी वो बड़े काम आने वाली है। तो अगर कोई व्यक्ति आपको सलाह देता है तो आपको उस व्यक्ति की सलाह पर ध्यान ज़रूर देना होगा। इसके अलावा अगर कोर्ट कचहरी के कोई भी मामले चल रहे थे, कोई भी आपका ऐसा कोर्ट कचहरी का मामला था, तो उसका निर्णय भी आपके पक्ष में आने के बड़े अच्छे संकेत बने हुए हैं। तो ये महीना आपके लिए बहुत कुछ खास लेकर आया, बहुत कुछ अच्छा लेकर आया है। सावन का महीना है, सावन के महीने में महाशिवरात्रि का पर्व आएगा। शिवरात्रि का पर्व होगा, इस दिन भगवान शिव की आराधना सच्चे मन से करें, गंगा जल भगवान शिव को अर्पित करें और उनकी पसंदीदा चीज़ें, शिव जो बेलपत्र होता है, जो आंकड़े का पुष्प होता है, जो भी उनकी पसंदीदा चीज़ें हैं, उन सबसे उनका अभिषेक कराएं और इस दिन भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त करें। इसके अलावा इस, इस महीने में रक्षाबंधन का पर्व आएगा, जन्माष्टमी का पर्व आएगा, तो ये महीना पूरा पर्वों का महीना आप कह सकते हैं, खुशियों का महीना आप कह सकते हैं। और आप जब सच्चे मन से आराधना करते हैं, सच्चे मन आपका होता है, श्रद्धा भक्ति से आप शिव जी की आराधना करते हैं, तो सारे संकट भगवान शिव ज़रूर दूर करते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।